नमस्कार दोस्तों, लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में बहुत सारे इवेंट हो रहे हैं। उनमें से एक इवेंट जो है फिल्म फेस्टिवल का भी हो रहा है, जिसे ऑर्गेनाइज किया है रेणुका टंडन जी ने और इनके फोरम ने। तो रेणुका टंडन जी, आपको बहुत बहुत स्वागत है। थोड़ा हमें इस फेस्टिवल के बारे में बताइए।
आ, ये फेस्टिवल जो है हमने स्टूडेंट्स को मद्देनज़र रखते हुए किया है और थिएटर आर्टिस्ट लोगों को कि जो कोविड के टाइम पे हम लोगों ने देखा कि इस सेक्टर को ने सबसे ज़्यादा कहते हैं ना तकलीफ़ों को झेला भी है और बहुत बड़े भी बने हैं। मतलब एक तरीके से एक तरफ तो वो लोग तकलीफ़ें जैसे हमारे कई कलाकार बेचारों के पास खाने को भी नहीं था और कई लोग कलाकार से यानी किस किस हाइट पे पहुंच गए because of social platform. एक तो ये है, दूसरा ये कि मुझे ये लगता है कि हमारे यूपी में हिंदी भाषी होने के बाद भी हमको वो जगह नहीं बना पाए जो जगह बनानी चाहिए थी। जिन्होंने भी जगह बनाई वो हमारे प्रदेश को छोड़ के बाहर जाके बनाई, तो कहीं ना कहीं वो कड़ी मिसिंग है जिस कड़ी की वजह से ये चीज़ हो रही है। तो हम लोग वही कड़ी बन के उस चीज़ को जोड़ना चाहते हैं as a bridge, as a catalyst, जिससे कि लोग बजाय बाहर जाने के अपनी स्पेस, अपना तरीका यहीं क्रिएट करें और हमारे प्रदेश में खुद वो चीज़ें हों जिसके लिए उनको बाहर जाना पड़ता है।
जो मिसिंग कड़ी है, जैसा कि आपने कहा कि जिसकी वजह से लोगों को बाहर जाना पड़ता है, तो वो मिसिंग कड़ी क्या है और उसके लिए क्या गवर्नमेंट से एफर्ट हो रहे हैं?
गवर्नमेंट तो अपनी तरफ से एफर्ट कर ही रही है भाई, फिल्म इंडस्ट्री वो ला ही रहे हैं शहर में, बट मुझे लगता है कि इससे काफ़ी नहीं है because आप फिल्म्स को सब्सिडी दे रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, बट फिल्म वाले कितना आपका टैलेंट यूज़ कर रहे हैं, क्या वो पैसा हमारे पास आ रहा है? वो नहीं आ रहा है। क्यों? क्योंकि हमारे पास टैलेंट नहीं है, हम उनको भी ब्लेम नहीं कर सकते। तो वो टैलेंट तो पहले क्रिएट करिए, उसको बनाइए तो सही। आपके भातखंडे जैसे बड़े बड़े इंस्टीट्यूट हैं, बट कहीं ना कहीं कुछ तो गड़बड़ है जिसकी वजह से बच्चों को बाहर जाना पड़ रहा है। तो हम लोग उसी कड़ी को, उसी चीज़ को देख रहे हैं, उसी को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं जो ऑलरेडी इस्टेब्लिश्ड हैं अपने डिफरेंट स्पेयर्स में, जैसे सीमा पावा जी, ज्योति कपूर दास जी, किरीत खुराना जी, जमशेद मिस्त्री और अंबिका जो कि इंटरनेशनल उसमें कोलैबोरेट कराने के लिए बड़े मददगार हैं, शी जी जो कर्नाटका से जो कि इस टाइम बिल्कुल हेड हैं उसकी एनिमेशन और गेमिंग की, ऐसे ही नीलेश कुमार गौर जी जो कि रीडिफाइन के हेड हैं, वो आके बताएंगे कैसे वीएफएक्स, कैसे वर्चुअल प्रोडक्ट्स, कैसे इफेक्ट्स दिए जाते हैं। तो ये सब इन लीडर्स को यहाँ पे लाने का सिर्फ ये मतलब है कि बच्चों को पता चले कि एक्टिंग, सिंगिंग, डांसिंग के अलावा और क्या हम कर सकते हैं। आप खाली एक ही जगह पे अपने को इन्वेस्ट मत करिए, आपको कम से कम पाँच छः चीज़ों में इन्वेस्ट करना पड़ेगा जिससे कि आप सस्टेन हो सकें।
गोवा में फिल्म फेस्टिवल होने जा रहा है अभी इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री की तरफ से, तो what are your suggestions to information department of Uttar Pradesh कि वहाँ पर क्या करना चाहिए जिससे हमारी फिल्म मेकिंग या यूपी के कलाकार जो हैं वो लोग आगे बढ़ें या यूपी का ये इंडस्ट्री जो है वो ग्रो करे?
मेरी सरकार से बस यही गुजारिश है कि थोड़ा देखिए कि कहाँ आप मिस आउट कर रहे हैं, क्यों हमारे प्रदेश की जो इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट है वो क्यों नहीं स्ट्रांग हो पाई है, क्यों नहीं गोवन फिल्म जैसी चीज़ों को इस टाइप के उनको फेस्टिवल्स को यहाँ पर कर पा रही उस लेवल का। रीज़न सिर्फ यही है कि हम लोग कहीं ना कहीं सोच अपनी उस एरिया तक नहीं लेके जा पा रहे हैं जहाँ पर उनको लेके जानी चाहिए। किसी भी फेस्टिवल को, किसी भी इंडस्ट्री को लाने के लिए गवर्नमेंट का अगर सपोर्ट नहीं मिलता, सिंगल आदमी कुछ दिन चल पाएगा, आगे नहीं चल पाएगा। आज जो हमारा जिस ढंग से हमने ये फेस्टिवल किया, हम हर साल तभी कर सकते हैं जब हमें सपोर्ट मिलेगा। अगर सपोर्ट नहीं मिलता तो बहुत मुश्किल है आज के ज़माने में इस टाइप के फेस्टिवल्स बार बार करना। दूसरी चीज़ ये कि इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री को सबसे पहला काम ये है कि उनको अपने जो आप पॉलिसीज़ बना रहे हैं, उस पॉलिसीज़ में एक है लखनऊ को सैटेलाइट फिल्म सिटी घोषित करना। अगर आप फिल्म सिटी बना रहे हो तो इसको बनाइए प्लीज़, क्योंकि लखनऊ उसके आसपास के एरिया में जो टैलेंट और जो ज़रूरतें हैं, अगर वो यहाँ से पूरी नहीं होंगी तो नोएडा फिल्म सिटी में आप करेंगे क्या? तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा ये कि उनको समझना चाहिए कौन लोग इस लाइन में उनके साथ कदम से कदम मिला के चल सकते हैं और कैसे हम लोग एक दूसरे के पूरक बन सकते हैं। जब तक वो इस चीज़ को नहीं समझेंगे तब तक बहुत मुश्किल है इस इंडस्ट्री को उस लेवल पे पहुंचना। बट एक बात हम कह सकते हैं, समय का कोई वो नहीं है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो आज भी अगर ये लोग थोड़ा सा अपने को देखें कहाँ पर क्या करना है, कैसे करना है, तो उससे I am sure, because हमें एक लेवल बनाना है। हमें ये नहीं करना कि हमने एक आज एक एक कोई सा छोटा सा फेस्टिवल कर दिया, कुछ नहीं। एक उस फेस्टिवल से हम क्या दे रहे हैं, क्या हमें मिल रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये फेस्टिवल एक कोलैबोरेशन, एक कोलैबोरेटेड एफर्ट है जहाँ पर बाहर के लोग आ रहे हैं और हम लोग अपना दिखा रहे हैं। तो अगर उसको हम जोड़ेंगे नहीं, आगे लेके नहीं जाएंगे, तो फिर फ़ायदा क्या है इस चीज़ का?
तो ये थे रेणुका टंडन जी, जिनका कहना है कि अगर फिल्म इंडस्ट्री को ग्रो करना है, यूपी के कलाकारों को ग्रो करना है, यूपी फिल्म इंडस्ट्री को ग्रो करना है, तो जिस तरह के फेस्टिवल जो है यहाँ भी होने चाहिए, जैसे कि गोवा में होता है या और जगहों पे होता है। साथ ही साथ इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट को एक क्लियर कट पॉलिसी भी बनानी चाहिए जिससे इस क्षेत्र में जो प्रतिभाएं हैं वो आगे बढ़ सके। कैमरामैन अमन वर्मा के साथ अनूप श्रीवास्तव।